नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है target with Goswami YouTube channel में। मैं सुनील Goswami, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे और लगातार जो है आपके आने वाले एग्जाम के लिए अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। तो हमने एक बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज स्टार्ट की है 5000 जो GK क्वेश्चन की। इसके अंदर हम बात करें history, polity, geography, economics, current affair, सारी चीज़ें इसमें, साइंस, सब चीज़ें इसमें समायोजित की गई हैं। तो हम अभी तक सिक्स पार्ट जो है कर चुके हैं, तो वो वीडियोज़ आपने नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वो सारे वीडियोज़ आप सबसे पहले देखें। तो आज पार्ट नंबर सेवन है, बहुत ही बेहतरीन वीडियो है, डेली आपको ये वीडियो प्रोवाइड करवाया जाता है। तो चलिए करते हैं शुरुआत अच्छे से। फर्स्ट क्वेश्चन है, ब्लड ग्रुप की खोज है वो किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ब्लड ग्रुप की खोज है वो किसने की? तो इसकी खोज जो है आप सब जानते हैं किसने की थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लैंडस्टेनर ने, ठीक है। कई बार ये क्वेश्चन आ, आ चुका है, लैंडस्टेनर, ठीक है। कब की? तो 1901 में। ये ऑस्ट्रेलियन जो वैज्ञानिक थे लैंडस्टेनर, इन्होंने 1901 के अंदर ये जो है खोज की थी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क जो है वो कौन सा है? एल्यूमिनियम का जो प्रमुख अयस्क है वो कौन सा होता है? तो वो होता है बॉक्साइड। कौन सा होता है भाई? बॉक्साइड, ठीक है, नोट कर लो भाई, बॉक्साइड। समझ आ गया। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था? तो पहला कृत्रिम उपग्रह की हम बात करें तो वो कौन सा था? स्पुतनिक था भाई, ठीक है, स्पुतनिक। अभी कोरोना में भी आपने ये नाम सुना होगा, स्पुतनिक फर्स्ट। तो ये जो कृत्रिम उपग्रह है ये पहला था, ठीक है, पहला कृत्रिम उपग्रह था जो ए, हम बात करें उस टाइम जो रूस था, यूएसएसआर बोलते जिसे, रूस, उसने इसको छोड़ा था। तो पहला कृत्रिम उपग्रह था स्पुतनिक फर्स्ट। कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताइए इसको कब जो है छोड़ा गया पहले कृत्रिम उपग्रह को। अगला है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, तो डायनामो के द्वारा जो है इसको किया जाता है परिवर्तित, डायनामो के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति क्या कहलाती है? कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। और जो अस्थायी है टेम्परेरी है, और एक होती है रोम, रीड ओनली मेमोरी, ठीक है, दो टाइप की होती हैं ये मेन। चलिए यहाँ तक समझ आ गया आपको। अगला है, रिएक्टर पैमाने द्वारा क्या मापा जाता है? तो रिएक्टर पैमाने के द्वारा जो है क्या क्या मापते हैं हम? भूकंप की तेजी भी, भूकंप कितनी तेजी से है, भूकंप की तीव्रता इससे मापी जाती है, ठीक है।
चलिए, तो भूकंप आया वो तो किससे हम करते हैं, सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ से हम पता लगाते हैं, लेकिन कितना आया, कितनी तेज़ी से आया, पाँच पॉइंट चार आया, चार पॉइंट छः आया, छः पॉइंट एक, कितनी तेज़ी का आया भूकंप, तो ये पैमाना रिएक्टर पैमाने के द्वारा, रिएक्टर स्केल के द्वारा इसको मापा जाता है। भूपटल में सबसे अधिक कौन सी धातु है, तो वो कौन सी धातु है, एल्यूमिनियम है। कौन सी धातु है, एल्यूमिनियम जो धातु है वो सबसे अधिक है भूपटल पे। किस ग्रह को चांद का तारा कहा जाता है, तो किसको कहते हैं, शुक्र ग्रह को कहते हैं। यहाँ तक क्लियर है, समझ आ गई बात यहाँ तक आपको। चलिए अगला है, वायुमंडल की सबसे निचली सतह को क्या कहते हैं। सबसे निचली सतह की बात हो रही है यहाँ पे, जैसे ऐसे बनी होती है ना, जैसे ऊपर ही ऊपर हम बात करें बाह्य मंडल होता है, ठीक है, बाह्य मंडल हो गया, ऐसे लेयर बनी होती है, ठीक है, ऐसे। तो ये नीचे ही नीचे की बात आपसे पूछ रहा है, तो ये होता है क्षोभ मंडल, ठीक है, क्षोभ मंडल कर लोगे नोट, अक्षोभ मंडल, ठीक है। फिर जैसे समताप मंडल हो गया, मध्य मंडल हो गया, ठीक है, तो ऐसे ये ऊपर ही ऊपर आपका बाह्य मंडल हो गया। तो इस टाइप से ये लेयर बनी होती हैं। तो यहाँ तक आपको क्लियर होगा अच्छे से। चलिए अब बात करते हैं पृथ्वी को एक डिग्री देशांतर घूमने में कितना समय लगता है। तो कितना समय लगता है भाई, चार मिनट लगते हैं। कितने लगते हैं, चार मिनट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनता है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस है वो किससे बनाया जाता है, जिप्सम के द्वारा बनाया जाता है। किससे, जिप्सम से, ठीक है, जिप्सम के द्वारा इसको बनाते हैं। अगला है मछलियाँ किसकी सहायता से सांस लेती हैं, तो ये तो इजी है, किससे लेती हैं, गलफड़ों से लेती हैं, ठीक है। हरे पौधे भोजन बनाने की जो क्रिया है उसको क्या कहते हैं, तो प्रकाश संश्लेषण बोलते हैं उसको, ठीक है। ये सारे के सारे इजी पर्सन है, कोई भी बच्चा है वो कर देगा इनको, ठीक है। लेकिन जिन्होंने बिल्कुल शुरुआत से तैयारी की है उनको जो हो सकता है ये भी ना आए, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, ज़्यादा इजी कई बार गलत हो जाता है। दूध से क्रीम किस प्रक्रिया से जो है बनाई जाती है, तो ये जो कौन सी प्रक्रिया होती है, अपकेंद्रीय बल लगाया जाता है, अपकेंद्रीय, ठीक है, अपकेंद्रीय बल, समझ आ गया। चलिए अगला है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो ये है मुंबई के अंदर, ठीक है। और आरबीआई की स्थापना की हम बात करें तो एक अप्रैल 1935। और आरबीआई के अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर की हम बात करें, जिनके जो है नोट पे हस्ताक्षर होते हैं, तो वो शक्तिकांत दास हैं, ठीक है। तो समझ आ गया अभी, क्लियर है यहाँ तक। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं किसे सीमांत गांधी कहा जाता है, किसे सीमांत गांधी, तो खान गफदुल, जो खान अब्दुल गफ्फार खान, उनको खान खान अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है, इनको सीमांत गांधी कहा गया, खान अब्दुल गफ्फार खान। समझ आ गया, क्लियर है यहाँ तक, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं होगा आपको। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाँ, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो सबसे बड़े द्वीप की जहाँ तक बात आएगी तो आप करोगे ग्रीनलैंड, ठीक है, ग्रीनलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है भा, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो सब जानते हैं कि राजेंद्र प्रसाद थे और प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला की बात करें तो आप कहोगे अरावली, ठीक है, तो राइट भी यही होगा, अरावली पर्वत श्रृंखला, ठीक है, पर्वत श्रृंखला या पर्वतमाला। धरती के तल का लगभग कितने प्रतिशत पानी है? तो लगभग जो है सेवेंटी वन प्रतिशत, इकहत्तर प्रतिशत। समझ आ गया। चलिए आगे चलते हैं। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य की जो है घोषणा हुई थी? थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो रहा होगा आपको, कल भी इसी कारण मैं वीडियो नहीं बना पाया था, ये बैकग्राउंड जो है नॉइस की वजह से। तो कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य की घोषणा, तो यहाँ पर हम बात करें जो लाहौर जो अधिवेशन हुआ था, लाहौर अधिवेशन हुआ था जो इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस वाला, तो उसके अंदर जो है कांग्रेस के इस अधिवेशन के अंदर पूर्ण स्वराज्य की घोषणा की मांग हुई थी और इसमें ये डिसाइड भी किया गया था कि हम जो है उन्नीस सौ तीस को जो है पूर्ण जो है स्वतंत्रता दिवस के रूप में इसको मनाएंगे और इसकी अध्यक्षता वो जवाहरलाल नेहरू ने की थी इस अधिवेशन की, ठीक है, जो लाहौर अधिवेशन था। ये कौन सा अधिवेशन था? ये लाहौर का। मतदाता की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस संविधान संशोधन द्वारा की गई है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है, ये पूछे जाते हैं। तो ये कौन सा संविधान संशोधन था हम बात करें तो ये था भाई इकसठवां संविधान संशोधन, इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी। भीमराव अंबेडकर किस प्रदेश से संविधान सभा में सदस्य थे? तो ये वो थे कहाँ से? मुंबई से। क्लियर है, समझ आ गया भाई। राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो ये तो इजी पर्सन है, आप सबको ज्ञात होगा कि जो पिंगली वेंकैया है उन्होंने इसको जो है डिजाइन किया था, पिंगली वेंकैया ने, ठीक है, पिंगली वेंकैया। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आधुनिक भारत का मनु किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुला सकता है? अब यहाँ पे दो क्वेश्चन बनते हैं, एक तो दोनों की संयुक्त बैठक बुला कौन सकता है? राष्ट्रपति। और एक प्रश्न पूछा जाता है कि इनकी, इनका अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा का जो स्पीकर होता है वो इसकी अध्यक्षता करता है, लोकसभा अध्यक्ष या लोकसभा स्पीकर, जैसे अभी ओम बिरला है। और राष्ट्रपति कौन है? रामनाथ कोविंद है। भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुए थे? तो ये हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन बावन के अंदर, ठीक है, पहले आम चुनाव की बात पूछी गई आपसे।
अब नेक्स्ट हम बात करते हैं, अब नौवीं अनुसूची है, नौवीं अनुसूची की संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी। अब नौवीं अनुसूची अपने आप में ही एक बहुत बड़ी चीज़ थी। नौवीं अनुसूची अब तो थोड़ा बहुत इसमें कर दिया गया, लेकिन शुरुआत के अंदर इस अनुसूची की हम बात करें, नौवीं अनुसूची में जो मामला डाल दिया जाता था उसको सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज नहीं किया जा सकता था। लेकिन 1973 के बाद ऐसा हुआ कि एक केशवानंद भारती का एक हाई प्रोफाइल केस था, जिसके अंतर्गत जो है सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऐसा कोई मामला होता है तो जो है ऐसे मामले पे जो है दोबारा से ध्यान केंद्रित किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि चैलेंज नहीं किया जा सकता है। तो किस संशोधन द्वारा जोड़ी गई ये आपसे पूछा जा रहा है इसके अंदर। तो यहाँ पर जो है बयालीसवां संविधान संशोधन होगा, बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो है, नहीं सॉरी, इसमें क्या नवी अनुसूची किस संविधान संशोधन द्वारा, तो यहाँ पर गलत हो गया, ये प्रथम संविधान, प्रथम था, ये प्रथम संशोधन किया गया था ये, ठीक है, जिसके अंदर तेरह कानून इसमें शामिल किए गए। अभी लगभग दो सौ चौरासी के लगभग इसमें कानून है। संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में संशोधन किस संशोधन के द्वारा किया गया? तो इसका जो है राइट आंसर होगा आपका बयालीसवां संविधान संशोधन, ठीक है। प्रस्तावना की बात हो रही है यहाँ पे, बयालीसवां संविधान संशोधन हो जाएगा इसमें, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शोषण के विरुद्ध अधिकार किस आर्टिकल, किस अनुच्छेद में है? शोषण के विरुद्ध की हम बात करें तो ये आर्टिकल हो जाएगा आपका तेईस और चौबीस दोनों। मौलिक अधिकार किस देश से, संविधान से लिए गए हैं? तो ये हमने लिए अमेरिका से। कहाँ से लिए हैं? अमेरिका देश से। किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी का दर्जा दिया गया? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ये उनहत्तरवां संविधान संशोधन है। ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का अंत किस अधिनियम द्वारा किया गया? तो ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की हम बात बात करें तो जो अठारह सौ अट्ठावन का भारत, अठारह सौ अट्ठावन का जो है भारत शासन अधिनियम था उसके अंतर्गत। लोक लेखा समिति में कितने और किस सदन के सदस्य होते हैं? ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। लोक लेखा समिति, अब लोकल लेखा समिति का जो अध्यक्ष होता है वो विपक्ष का नेता होता है, जैसे अभी अधीर रंजन चौधरी है। तो इसके अंदर कितने स, और किस सदन के सदस्य होते हैं? तो इसमें पंद्रह तो लोकसभा के होते हैं और सात सदस्य इसमें राज्यसभा के होते हैं। संसद की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो ये बैठक कब हुई थी भी तेरह मई उन्नीस सौ बावन को, ठीक है, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। क्लियर है, यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ गई होगी बात। चलिए अब कुछ पांच क्वेश्चन इजी इजी बता देता हूँ, पांच सात क्वेश्चन। नीति आयोग के अध्यक्ष, नीति आयोग है वो योजना आयोग के स्थान पे आया है और इसके अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री, ठीक है। नीति आयोग कब आया था ये? 2015 के अंदर।
नीति आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर राजीव कुमार हैं। नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत हैं। UPSC union public service commission की हम बात करें तो इसके अध्यक्ष हैं प्रदीप कुमार जोशी। UPSC कब बना था? 1926 में। विधि आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो बलवीर सिंह चौहान है। महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा है और ओबीसी आयोग के अध्यक्ष भगवान लाल साहनी है। तो ये पार्ट नंबर सेवन था। वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।